जय श्री महाकाल, जय महालक्ष्मी, जय महाकाली। दो पल के गुस्से से इंसानों के रिश्ते बिखर जाते हैं और जब तक होश आता है तब तक वह वक्त निकल जाते हैं। मैं राजा उपाध्याय आपका बहुत स्वागत करता हूं आपके इस बेहद खास प्रोग्राम में जिसका नाम है क्या कहते हैं आपकी ग्रह दशा। दर्शकों, अभी आने वाला पवित्र समय है दीपावली का। मेरा तो बहुत ही अच्छा दिन मैं तो इनको मानता हूं इन त्योहारों के सीजन में, क्योंकि मन बहुत ही खुश रहता है। लेकिन इन खुशियों को चार गुना दस गुना किस तरह से बढ़ानी है, जीवन में खुशहाली किस तरह से लानी है, बरकत कैसे रखना है, इन उपायों के माध्यम से मैं रोज वीडियो आपके सामने प्रस्तुत करता हूं। देखना है और उपायों को आपको स्वतः ही करके अनुभव करना है जीवन का कि कितनी खुशहाली हम हमारे जीवन में ला सकते हैं। तो मैं आपको आज बताने जा रहा हूं कि धनतेरस जो कि तेरह ग्यारह दो हज़ार बीस में आ रही है, तेरह तारीख को नवंबर के दिन दो हज़ार बीस का यह त्योहार इतना अच्छा है धनतेरस का, मेरे को बहुत खुशी होती है क्योंकि उस दिन मेरी इष्ट देवी महालक्ष्मी का दिन रहता है। मैं बहुत खुश रहता हूँ उस दिन। आप भी खुश रहिए। त्योहार आप अपने बर्थडे जन्म दिवस के दिन कितने खुश रहते हैं, उसी तरह भगवान के त्योहारों के दिन भी खुशी रखिए। चेहरे पे दो स्माइल जरूर रखिए, क्योंकि अगर आप स्माइल खुशी रखते हैं तो आपके शत्रु यूं ही जल जल के राख हो जाएंगे। चलो मैं दीपावली के महान त्योहार के महान उपायों के ऊपर आता हूं। आज विषय यह है कि धनतेरस के दिन क्या क्या सामग्री खरीदी जाए। तेरह तारीख को तेरस से एक तो संयोग देखिए, तेरह है, तेरस भी है और ऊपर से धन्वंतरी जी और लक्ष्मी जी का प्रागट्य मंथन, जिस तरह समुद्र मंथन के अंदर से धन्वंतरी जी और महालक्ष्मी जी कोड़ियों के बौछार के साथ प्रकट हुए थे उसके अंदर, इसलिए तो इस तेरस के दिन कोड़ियों की भी पूजा की जाती है। करना इतना है, महासंयोग के दिन महान उपायों को कीजिए और जीवन में खुशहाली लाइए। करना है आपको उस दिन आपको पांच चीजें खरीदने हैं धन्वंतरी और या धनतेरस के दिन। आपको सबसे पहले तो एक सूचित कर दिया जाए, उस दिन यमक योग भी बनता है, यानी यम यमराज जी की पूजा भी धनतेरस के दिन की जाती है। आपको करना इतना है, सबसे पहले पांच सामग्रियों के नाम लिख लीजिए। सबसे पहले आपके घर में देखो, शुक्रवार का भी दिन बन रहा है उस दिन, तो आज सबसे पहले आपके घर के झाड़ू को आप किसी मंदिर के आगे रख दीजिए या मंदिर के बाहर साइड रखिए। मंदिर के अंदर जो पुराना झाड़ू उसको नहीं रखना है, बाहर साइड रख दीजिए। आपके घर से नेगेटिविटी सौ कोस दूर हो जाएगी। और उसी दिन शुभ मुहूर्त के समय, मैं दूसरे वीडियो में आपको शुभ मुहूर्त बताऊंगा, उस शुभ मुहूर्त के समय आपको एक झाड़ू खरीदना है घर के लिए। आप देखोगे उस झाड़ू के खरीदने से आपके घर में जो कलेश हो रहा है वह सौ सौ कोस दूर होगा। दूसरा, जो व्यापार से जुड़े लोग हैं उनको करना इतना है, अपनी व्यापार की पुस्तिका यानी चोपड़ा बोलते हैं जिसे, चोपड़ा पूजन का समय धनवंतरी दिन का दिन, जो धनतेरस के दिन आपको चोपड़ा ले आना है, मतलब चोपड़ा जो पूजन का जो सामग्री है वो उसी दिन लानी है। महालक्ष्मी दीपावली पूजन की सामग्रियां भी आप धनतेरस के दिन लाइए, जिसे हम बहुत ही शुभ मानते हैं। उस दिन हमें किस धातु को खरीदना चाहिए? उस दिन हमें चांदी या पीतल, इन दो चीजों का ज्यादातर खरीदने का समय रहता है। उन चीजों को खरीदने से जीवन के अंदर खुशहाली आती है। आपको झाड़ू लेना है। दूसरा, आपको सौ ग्राम पताशे धनतेरस के दिन मंदिर में बांटने हैं या गुड़, या आपको ध्यान रखिए अगर आप अपने जन्म दिवस होता है या आपका बर्थडे होता है उस दिन आप केक काट को सबको सार्वजनिक रूप से बुलाते हैं या सेलिब्रेट करते हैं इन चीज को, तो आप धनतेरस के दिन भी अगर आप इतना सौ ग्राम पताशे मंदिर में बांटोगे तो भी परमात्मा बहुत ही खुश होगा। धनतेरस के दिन ज्यादा से ज्यादा इंसानों को मैं कहता हूँ, क्योंकि यह तो मेरा बहुत ही प्यारा और मैं बहुत खुश होता हूँ उस दिन, क्योंकि मुझे महालक्ष्मी मेरी इष्ट देवी है उस दिन, और उनका त्योहार बनाना तो हर इंसान के लिए खुशियों का ही है। और आप भी इष्ट कीजिए, महालक्ष्मी जी की सेवा कीजिए, आपके जीवन में बरकत आएगी। तीसरी चीज है, आपके घर में उस दिन खीर का प्रसाद जरूर बनाना धन्वंतरी जी के दिन। जो लोगों का उपवास रहता है तो आप साबूदाने की भी खीर बनाते हैं और महालक्ष्मी को भोग में जरूर धराइए। अगर खीर खाएंगे महालक्ष्मी तो प्रसाद आपके जीवन में मिठास की आएगी। इन उपायों को कीजिए। चौथा, कपड़े भी उस दिन आप खरीद सकते हैं और धनतेरस के दिन आपको सफेद वस्त्र, पीले कलर के वस्त्र और रक्त यानी लाल वस्त्र कपड़े यह पहनना ज्यादा जरूरी है। काले कपड़े उस दिन वर्जित है। काले कपड़े आप चौदस के दिन यानी काली चौदस के दिन पहन सकते हैं। तेरस के दिन आपको काले भूरे कलर इस तरह से नहीं पहनना है, जिससे आपके जीवन के अंदर पॉजिटिविटी आएगी। अगर आप काला कपड़े पहनोगे, ये पहनोगे, माता लक्ष्मी को भी पीले और सफेद वस्त्र बहुत ही पसंद है, तो आप इन चीजों को कीजिएगा। एक उपाय और बता रहा हूँ, खीर जब बनाओ, भोग बनाओ भगवान माता जी का, तो बारस के दिन आप तुलसी तोड़ लीजिए। तेरस के दिन और पूनम के दिन मत तोड़िए और अमावस के दिन मत तोड़ना, ग्यारस के दिन भी मत तोड़ना। बारस के दिन, धनतेरस के जस्ट एक दिन पहले तुलसी तोड़ लीजिए, फ्रिज में रख दीजिए और उस तुलसी को सबके नैवेद्य के ऊपर रखना। सिर्फ गणपति जी के तुलसी नहीं चढ़ती है, ये भी याद रखना, और उनके भोग में तुलसी नहीं रखते हैं।
धनतेरस की पूजा की विधि, धनतेरस की सब सामग्री अगर आपको नहीं पता तो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। सबसे पहले पूजा के अंतर्गत आपको गणपति जी की पूजा करनी जरूरी होती है। अगर आपके घर में चांदी के बर्तन हैं तो चांदी के बर्तन है, चांदी की मूर्तियां हैं, तो आप उस बर्तन और पूजा मूर्तियों से पूजा करते हैं तो आपके जीवन में रियली खुशहाली होती है। और लेकिन हमारे जो भाषा में कहते हैं फूल नहीं तो फूल की पाखड़ी, अगर वो भी नहीं हो गणपति जी की मूर्ति तो आप गणपति जी के पत्थर की मूर्ति से भी पूजा, भगवान भाव का भूखा है, सेवा हमें करनी है, भावनाओं से करनी है और उपायों से करनी है। झाड़ू हो गया, बर्तन खरीद सकते हैं आप पीतल और चांदी के। तीसरा आपके पताशे बांटने हैं। चौथा कार्य खीर बनाना है। और पांचवा उपाय ध्यान से सुनिए, यह सहयोग आपको कभी नहीं मिलेगा। उस दिन आप अपने जोड़े से जाकर, मतलब पति पत्नी जा सकते हैं, सभी बच्चों को कह सकते हैं, उस दिन स्टील के लोटे में, चांदी के लोटे में, किसी भी लोटे, तांबे को छोड़ देना, उस दिन स्टील या चांदी के लोटे में जाकर पीपल और बरगद को अवश्य जल चढ़ाए। यह संयोग इतना अच्छा होगा कि आपकी सर्व मनोकामना सिद्ध होगी। करना उपाय आपको जीवन में चेंजेस हमें देखना है, कीजिए और चमत्कार लाइए जीवन में। मेरे नेक्स्ट वीडियो को जरूर देखिएगा, वह भी बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होगा और आप इन उपायों को जरूर कीजिएगा। फिर से बता दूं, धनतेरस तेरह ग्यारह दो हजार बीस शुक्रवार के दिन आ रहा है। जय महालक्ष्मी, जय श्री महाकाली, जय श्री महाकाल।